तो कैसी है पब्लिक तो इस वीडिवे में हम काफी सार अपडेट के बारे में बात करने वाले आए तो वीडियो कलास तक जरूर से देखना तो हुआ हमेरी फर्स अपडेट है ठगेस के बारे में तो क्या ठगेस का कुछ बड़ा प्रोजग्टा आने वाला है तो इसी के बारि में बात करते हो है अपनी Instagram पर फोटो प्लुट किये हैं खबार आरे कुछ नहीं आ रहा है सुन हे स्टेक एलसी उसके बाद अपनी Instagram पर एक और पोस्ट किये जिसमें और नरिकाश कब्रेस return with a new setup तो सायद हो इसी प्रोजेक्ट के उपर में बात कर रहते या फिर कोई और भी हो सकता है मैं कंफर्म नहीं बता सकता तो हमेरी नेक्स्ट अपडेट है फूकरा इंसान के बारे में तो फूकरा इंसान का जो न्यू सोंग आने वाला है विग लाइप तो इस सोंग को हिट कराने के पांडा गेंग ने ट्रेन रखाया दस तारिक को वह भी ट्विटर पर यानि के कल के दिन तो आप भी फूकरा इंसान के फेन होंगे तो इस ट्रेन पर जाकर पार्टिसिपेट जरूर से कर लेना तो हमेरे नेक्स्ट अपडेट है रीतिक रोसन के बारे में तो आपको मैंने नेक्स्ट अपडेट है एक्टर यस के बारे में तो यस का जो मूवी आने वाला है उसका भी ट्रेलार आ गया है तो आप जाकर योगूर से देख लेना और इस मूवी के नाम होने वाला है टॉक्सिक और यह रिलीज होने वाला है दस अप्रेल दोजार पचीस में तो हमेरी नेक्स्ट अपडेट है सौरब जोशी के बारे में सौरब जोशी नहीं अपने ब्लोग वीडियो में बताया कि यह वो आ गये है वह इंडिया टॉप हंडर्ड डिजिटल इस्टार के लिस्ट में और वह भी सिक्स नमबर पर यह तो एक बॉक्स निकला इस पर डिबन भी ल 23 में आया है और हमारा नमबर बते किया टॉप 100 में अब दातना रुको यह रहा चटे नमबर पे हम शिक्स नमबर यह तो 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 नमबर पे एस 24 category fashion and lifestyle average views 25 million sketches on Facebook and uploading his first video on YouTube on July 20th but the 365 vlogs in 365 days challenge that he took on in 2020 made him the digital star बड़ भाई बहुत प्राउड की बात है इस magazine में छटे नमबर पे आना तो सौरब जो सिकों लेकर के आपका क्या कहना हमें कमेंट करके जरूर बताना तो नेक्स्ट अपडेट जाने इस पर लेगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो वीडियो क्लैके इन चैनल को सुस्क्रेब जरूर से कर लेना तो हमेरी नेक्स्ट अपडेट है धुरूब राटी एन एलवी सियादा के बारे में तो आप सभी के तो पता होगा कि एलवी सियादा और धूर राटी के बीच में कोंट्रोर्सी होता ही रहता है तो इस बार हुआ क्या कि दूरूर राटी अपने कमेंड क रिपलाइ कर रहे थे तो एक बंदे ने एलवी सियादा के बारे में ये कमेंड किया था कि दूर यू सिया ने रे औफ होग फोर इन यंग्स्टर वी न्यू सी फोर एलवी सियादा फैंस एवरीवेर तो इसी के रिपलाइ करते है दूरूर राटी ने कुछ यह कहा अपकोस होब इस आलरेज देर मोस्ट पीपल ग्रो आउट आप दिस ब्लाइन फैन वर्सिस टेस प्रीटी कुटली तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतने ही आप कोई वीडियो के जी लगी कमेंड करके जरूर बताना तो चली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक ल बाई बाई